अगर आपको इडली, डोसा या चावल, चपाती के साथ सांभर पसंद है तो इस सांभर को बनाने के लिए जिस sambhar powder को हम खरीदते हैं दुकान से, इसके बजाय अगर हम उसे घर में ही बनाते हैं तो बहुत ही टेस्टी बनते हैं और इससे बने हुए सांभर बहुत ही फ्लेवरफुल भी रहते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ मैंने धनिया लिया है। धनिया, दाल वगैरह इन सभी को मैंने पहले से ही धो करके अच्छी तरह से धूप में सुखा के लिया है। अगर टेबल स्पून में इसे मेजर करें तो ये छः टेबल स्पून है। इसी टेबल स्पून में यहाँ मैंने चना दाल भी लिया है और ये है तीन टेबल स्पून। चना दाल के साथ साथ हमें तुअर की दाल भी चाहिए। इसे मैंने यहाँ एक टेबल स्पून लिया है और इसी एक टेबल स्पून के मेजरमेंट में यहाँ उड़द दाल, साधारण जो भी चावल हम इस्तेमाल करते हैं इसे ले लेंगे एक टेबल स्पून। और ये है जीरा, सादा जीरा, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। एक टेबलस्पून मेथी के दाने और ये पंद्रह से सोलह लाल मिर्च हैं, सूखी लाल मिर्च। सबसे पहले इन्हें ड्राई रोस्ट करना है, तो लाल मिर्च को पहले ड्राई रोस्ट कर लेते हैं और ये भी लो फ्लेम में रख करके एक से दो मिनट इसे हल्का सा भून लेंगे और इसे एक प्लेट में हटा के रख लेते हैं। इसी तरह लो फ्लेम में रखते हुए धनिया को भी हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। एक दो मिनट के अंदर ये ड्राई रोस्ट हो जाते हैं। रंग बदलना नहीं है, जलना भी नहीं है, इस बात का ध्यान रखें। धनिया को भी हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। अब जो भी दाल, जीरा, बाकी सारे सामान इसी में डाल देते हैं और इसे भी हम हल्का ड्राई रोस्ट कर लेंगे। थोड़ी देर में ये कुछ इस तरह से हो जाते हैं। तो बस इतना ही। इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा कर लेंगे। थोड़ा करी पत्ता भी ले लेंगे और इसे भी ड्राई रोस्ट करके इसी प्लेट में डाल देंगे और जब ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाते हैं तब हम इसे पीसेंगे। इसके साथ साथ हमें कुछ पाउडर चाहिए। इसके लिए मैंने यहाँ एक टीस्पून हल्दी, दो टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून पेपर पाउडर, काली मिर्च का पाउडर और ये है हींग, ये भी वन टीस्पून लिया है मैंने।
तो एक सूखा मिक्सी का जार ले लेंगे और इसमें जो ठंडा किया गया धनिया वगैरह है इसे हम डाल देते हैं और जो भी पाउडर सामग्री है इसे भी डाल देंगे और मिक्सी में अच्छी तरह से महीन पीस लेंगे। पीस लेने के बाद इसे एक बार छलनी में छान लेंगे ताकि छान लेने के बाद जो इसके बड़े-बड़े टुकड़े जैसे आ जाते हैं इसे एक बार और अच्छी तरह से मिक्सी में पीस लेंगे। पीस लेने पर हमें ये बिल्कुल महीन पाउडर इस तरह से मिल जाते हैं। तो ये हमारा sambhar powder तैयार है। इसे आज मैंने छोटी सी क्वांटिटी में बनाए हैं, ये 130 ग्राम के लगभग है और इससे बने हुए सांभर बहुत ही टेस्टी रहते हैं, बहुत ही फ्लेवरफुल हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। अगर आपको इससे ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए तो इसी मेजरमेंट को डबल करके भी बना सकते हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and take care.